कैसे हो आपके लिए लेकर, मैं न सुचा है कि आपके लिए एक ब्लॉग शूट किया हैak क्योंकि आद संडे है मैं पुरी तरीके से फ्री हूं लग То मैं न सुचा एक वीडियो शूट करते हैं वो भी आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि ये वीडियो मैं अपनी मॉम के साथ एक ब्लॉग शूट कर रहा हूं जिसमें मैं उनसे सीखने वाला हूं कि रवे के हलवे को किस तरीके से बनाते हैं मुझे रवे गावलों बहुत ज्यादा पसंद है तो मैंने समचा क्यों आपके लिए एक वीडियो बनाई जाए और मुझे भी इस वीडियो से सीखने को मिल जाएगा कि किस तरीके से रवे के हलवे को बना लेते हैं तो वीडियो बहुत जादा मज़ेदार होगी विकॉज इसमें मैं आपको अपनी मॉम से भी इंट्रोडियोस करवाऊंगा और उनसे भी आपको मिलवाऊंगा तो वीडियो एंड तक जरूर देखना आज की वीडियो कोई फैशन टिप्स के उपर नहीं होने वाली है तो वीडियो को बिना इसकी क्यूवे एंड तक जरूर देखते जाना भाईओ चलते हैं किचन में और देखते हैं मॉम ने क्या तयारी कर रखी है और उनसे आपको मिलवाते हैं सो गाइस फैनली मैं किचन में आ गया हूँ अपनी मॉम के पास इन्होंने सारी तैयारी कर रखी है कि किस तरीके से क्या-क्या उसमें पढ़ना है मॉम मुझे बताएंगी उसके अकॉर्डिंग में काम करूँगा और क्या-क्या उसमें डलना है कैसे-कैसे होना है सारी बाते मॉम मुझे बताएंगी उसी एकॉर्डिंग में काम करूँगा और आज तो मैं सीख कर रहा हूँगा कि रवे कहलवा किस तरीके से बनता है तो मैं आपको यही बता देना चाहता हूँ कि मेरी मॉम आज पहली बार कैमरे को फेस कर रही है चलते हैं फिर गैस पर देखते हैं किस तरीके से क्या-क्या बनना है और मॉम मुझे बताएंगे मैं उसके काम करूँगा लेट गो सो कैजस मॉम ने बोला एकि सबसे पहले आपको इतना रवा बनाना हो उसको आप भूल बगारा में ले लिए उसके अकॉडिण जरुक्ड जो है थोड़ी देर थोड़ी देर उसको फिर घुचते है तम इसमें जो है ॉईसे डावल देंगे उसको तोड़ी देर क तो इसका कलर नहीं बदा जाता है उसका कलर जब तक ब्राउन नहीं हो जाता है इसको कमी रखेंगे इतनी देर वो आप देखते ही कितना टाइम लगता है इसको जो है प्राउन होने में यह जहा है स्विस्ता कलर जो है हल्का सा प्राउन इस्टा हो छुका है तो इसमें हम थोड़ा सा कर दो पर जब करने के लिए ढाल देगा डिलें इतना ही आसमें नत्य ही काफी अब उसके बाद के बनना है ममी का रही है कि इसमें पहले आप ड्राइफ रूट प्रूट भी जो आपको डालने हैं वह आप पुंच के रखने हैं तो हमने रखे होगे हैं जरहां आप यह ड्राइफ रूट जो हैं इसमें डाल देंगे इस तरीके से काजू और पादाम करके पानी नहीं चाहते हो तो आप चैशनी बना सकते हो तो इसमें हमने एक कटोरी चीनी ले रखी है जिसमें हमने कितना पानी पड़े हैं पानी पड़े है जिसमें यह हाँ पहला और यह दूसरा और यह तीसरा तीन कटोरी पानी डाल के हम इसको थोड़ी देर के लिए गयास पर यह रख देंगे जिससे चाश्मी बन जाएगी रेकिए आप चाहो तो आप पानी मी डाल सकते हो क्या करने करो हैं चीनी घुलने तक करें करना है पूरी चार्चने नहीं बनाना है करें करें नहीं बनान है जो गाइस फाइनली जो है मैंने यह बना लिया हमारी आज कि जज है उनको तेस्ट करा के देखते हैं कि हलवा किस तरीके का बना है तो मैं टेस्ट करके बताओ उन लोगों कि हलवा कैसा बना रहा है वह दो बहुत अच्छा बना है तो दस मेंसे कितने नंबर आप देना चाहेंगी मुझे दस मेंसे मैं आपको आठ नंबर मिले हैं तो नॉट बैड फैनली जो है हलवा तो मैंने बनाना सीख लिया है और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रू कर दीजएगा साहरे साहरे कमेंट लिकर के बताईए कि इस तरीके को ब्लॉग आपको कैसा लगा और आगे वीडियो में आपको और ब्लॉग चाहिए तो वो भी मैं आगे बनाता रहूंगा और अपनी मॉम के बारे में मैं बहुत ज़रूर्टीव है मेरे लिए चाहें वो पैसे की बात हो या पर चाह करती है जो जो बात है मैं गपोर जादा बचburger और माँगाई में फेडियो-वॉद्ण को या आई नाटन को सब्सक्राइब कर कर दो आई है और वीडियो को लाइक कर दो और साथ एक कमेंट भी कर दो मॉम पहली बार कैमेरा फेस्ट कर रहे हैं उनको कोई दिक्कत नहीं है पहली बार में सब के साथ होता है तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ